हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। NEET counselling की news क्या है दोस्तों आज की, और 23,000 जो सीट इंक्रीज और डिक्रीज की बातें कर रहे हैं उसका राज क्या है, इन सभी की बातों की जानकारी आपको अभी 2 मिनट की वीडियो के अंदर मिलने वाली है। उससे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नई नई नोटिफिकेशन मिलती रहे NEET के रिगार्डिंग और NEET cutt off के रिगार्डिंग, MBBS में एडमिशन कैसे मिलेगा, कौन कौन से ऐसे प्राइवेट कॉलेजेस हैं जो दोस्तों आपको पूरी हेल्प कर सकते हैं लो कट ऑफ के अंदर, लो फीस के अंदर आपको MBBS में एडमिशन दिलवाने के लिए। अब जैसे ही दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ऐसे टॉप 10 कॉलेजेस हैं जिनकी लिस्ट दी गई है और दोस्तों एक दिन लिंक दिया गया है कट ऑफ का। जी हाँ, कि कट ऑफ क्या रहने वाली है राउंड सेकंड के अंदर, स्ट्रे वैकेंसी, मोपो वैकेंसी, उनका राउंड में क्या कट ऑफ रहने वाली है उसकी भी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज आपको बताते हैं दोस्तों 23,000 सीट इंक्रीज हुई है या नहीं हुई है। आपको पता है कि सभी सोशल मीडिया पर यह चला हुआ है कि 23,000 सीटें बढ़ चुकी है। अब आपको दोस्तों एक क्लियर शब्दों में बता दिया जाता है कि सिर्फ 50% सीट क्या की गई है प्राइवेट की। अगर मान लीजिए एक कॉलेज के अंदर 100 सीटें हैं तो उन 100 सीटों में से 50 सीट की जो फीस होगी वो गवर्नमेंट के इक्वल बताई गई है। किसके इक्वल बताई गई है? वो गवर्नमेंट के इक्वल बताई गई है, यानी कि सीट उतनी ही है, कोई सीट इंक्रीज नहीं हुई है। सीट 90,000 के करीब है प्राइवेट और गवर्नमेंट को मिलाकर उतनी ही है। उनमें से जो प्राइवेट कॉलेज की फीस, कॉलेज की सीट की जो आधी सीट है, यानी कि 100 सीट अगर एक प्राइवेट कॉलेज में है तो उसमें से आधा 50 हो गया दोस्तों। 50 आपको गवर्नमेंट के फीस के बराबर मिलेंगी और बाकी की 50 मैनेजमेंट कोटा के नाम से वो अपने ऑटोमेटिकली उनकी जितनी फीस है वो जो चाहे फीस रख सकते हैं वो आप ले सकते हैं। लेकिन जो बाकी बची 50 सीट है वो अंडर गवर्नमेंट हो जाएंगी दोस्तों, और अंडर गवर्नमेंट के हिसाब से सिर्फ फीस होगी, सीट अंडर गवर्नमेंट बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। सीट वो प्राइवेट ही रहने वाली है, सिर्फ आपकी जो फीस है वो गवर्नमेंट के इक्वल हो जाने वाली है। तो इस बात को अपने मन से निकाल दीजिए कि सीट इंक्रीज हो गई है, सीट उतनी की उतनी है, बट एक अपॉर्चुनिटी आपके पास आ गई है कि हाँ हम क्या कर सकते हैं, गवर्नमेंट ही फीस में, उसी फीस में जो गवर्नमेंट में लगती है प्राइवेट में हम MBBS कर सकते हैं उसी फीस के अंदर। और जो कट ऑफ रहेगी दोस्तों वो अपने आप आपको पता चलती रहेगी। जैसे कि आप एडमिशन ले लेते हैं उसके बाद ये प्रोसेस शुरू होगा और इसके बाद भी दोस्तों अभी कोई 100% श्योरिटी अभी तक नहीं है कि ये अब 2021 से लागू होगा या 2022 से लागू होगा। होने को तो दोस्तों अप्रूवल मिल गया है कि ऐसा होगा, लेकिन अब एट प्रेजेंट ये अवेलेबल है या नहीं है अभी बहुत ही कहना ये बहुत ही मुश्किल है। अब दोस्तों आपको बताया जाए कि ये इस बात का आपको सबसे पहले पता चल गया है कि 23,000 सीटें जो हैं वो डिक्रीज़ और इंक्रीज़ का कोई फंडा बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इस बात को जहन में ज़रूर रखिएगा। और दोस्तों राउंड सेकेंड में आपको आगे क्या करना है और दोस्तों मोपअप राउंड में आप कैसे MBBS seat ले सकते हैं, उन सभी बातों की जानकारी आपको चैनल पर मिलती रहेगी। MBBS में एडमिशन ना मिलने पर आगे ऐसे कौन कौन से कोर्सेज हैं जो आप कर सकते हो और MBBS के बराबर की सैलरी भी पा सकते हो, उस बात की भी आपको जानकारी वक्त वक्त पर मिलती रहेगी। Thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।